किसी को डरने की ज़रूरत है, ना किसी को डराने की ज़रूरत है। सहिष्णुता भारत की संस्कृति है और सौहार्द हमारा संस्कार है। ना इस संस्कृति को कोई डरा पाया है और ना इस संस्कार को कोई डिगा पाया है। तो इसलिए जो है वो ये देश जो है वो बड़े से बड़े कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी न डरा है और न डिगा है। आज देश जो है वो पूरी दुनिया में एक सबसे ज़्यादा मजबूत लोकतंत्र के साथ साथ सबसे ज़्यादा मजबूत टॉलरेंट टॉलरेंस टॉलरेंट देश है। और जो टॉलरेंस है वो हमारे कल्चर भी है और हमारा जो है वो संस्कार भी है। और इसी संस्कार और कल्चर ने आज देश को एकजुट रखा है, एक डोर में बांध के रखा है। जब भिवंडी का कत्लेआम हुआ था तब भी देश का देश का सौहार्द नहीं टूटा था, न डरा था। जब भागलपुर में कत्लेआम हुआ था और महीनों दंगे हुए थे तब भी देश का जो है वो सौहार्द नहीं टूटा था, संस्कृति नहीं डिगी थी। जब मलियाना हुआ था, मेरठ हुआ था, तब भी देश का संस्कार और संस्कृति को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया था। सन चौरासी में जब सिखों का कत्लेआम हुआ था तब भी देश की संस्कृति और संस्कार को कोई डिगा नहीं पाया था। इसलिए जो है वो नसीरुद्दीन शाह शाह साहब को भी इस बात को समझना चाहिए कि उनकी कला और उनकी काबिलियत का कि ये देश कद्र करता है। उस देश ने कभी ये नहीं पूछा कि तुम किस धर्म के हो, किस किस जाति के हो, किस क्षेत्र के हो। तो इसलिए ये देश बहुत खूबसूरत देश है और अगर कुछ आइसोलेटेड घटनाएं होती हैं तो देश के लोग उसको खुद आइसोलेट करते हैं, ऐसे लोगों को जो लोग की इस तरह की घटनाएं करते हैं। लेकिन इस इस तरह की घटनाओं को हम जस्टिफाई भी नहीं कर रहे हैं, लेकिन इस तरह की घटनाएं जो है वो देश को डरा नहीं सकती। ये देश बहुत महान देश है।